आपको पता तो है नहीं गोडसे के बारे में कुछ, आप बिना बात के उसके ऊपर ठप्पा लगा दिया।
लेकिन एक टैग तो लग गया ना कि गांधी का हत्यारा गोडसे है,
तो उससे क्या मतलब, टैग तो गांधी जी पे भी लग गया कि तुमने विभाजन होने दिया, पर उसकी कोई बात नहीं करता।
तो विभाजन का जिम्मेदार किसे मानते हैं?
फिर उस मैं विभाजन का जिम्मेदार गांधी जी को मानता हूँ। मतलब गांधी जी टोटली प्रो मुस्लिम थे, टोटली। अभी तक आपने सिर्फ गांधी जी की बात सुनी है, अरे गोडसे की सुन तो लो भैया। तुम औरंगजेब को तो जस्टिफाई कर रहे हो, तब तो कोई माहौल खराब नहीं होता। अगर गोडसे को जस्टिफाई कर दोगे तो माहौल खराब हो जाएगा। गांधी जी की अहिंसा के कारण जितने लोग मरते हैं उतने तो वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू में लोग, सेना के लोग भी नहीं मरे। जिन्ना जैसे मतलब नकारे आदमी को, वो सब जानते हैं कि जिन्ना जो था वो कोई भी मुसलमानों वाली बात नहीं थी, उसके उसके भी दादा हिंदू थे। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, ये उनकी पहली प्रेयर है आरएसएस। शाहरुख खान जिस तरीके से भगवा का अपमान हुआ है, मुझे तो नहीं देखनी पठान। सोचिए, सैफ अली खान अपने बच्चे का नाम तैमूर रखता है। What nonsense, how rubbish, मतलब पागल है क्या वो? उससे बड़ा कोई हत्यारा नहीं था तैमूर से।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HCN news में। मैं हूं आपके साथ नीतीश पाठक। एक तरफ जहां पठान फिल्म का लेकर बहिष्कार हो रहा है, पठान फिल्म को लोग बॉयकॉट कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ राजकुमार संतोषी जी का एक फिल्म आ रही है जिसका नाम है gandhi godse - ek yudh। इस पर बवाल है, ट्रेलर लॉन्च हो गया है, फिल्म 26 जनवरी को यानी कि गणतंत्र दिवस के दिन रिलीज होगा। इस पर विवाद हो रहा है। एक पक्ष कह रहा है कि यह फिल्म सही है, तो दूसरा पक्ष का मानना है कि इस फिल्म में गांधी जी के छवि को धूमिल किया गया है। इस मुद्दे पर बात करेंगे आज। मेरे साथ बात करने के लिए दिनेश कपूर साहब हैं, जो कि एक फिल्म डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, लेखक हैं। सर, सबसे पहले आपका HCN news बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
मेरा पहला सवाल है सर, Gandhi Godse युद्ध का एक ट्रेलर लॉन्च हो गया, आपने ट्रेलर देखा है, पहली प्रतिक्रिया आपका जानना चाहेंगे इस पर।
मेरी तो पहली प्रतिक्रिया उसमें एज ए राइवल डायरेक्टर की थी, इन द सेंस कि मैंने फिल्म नहीं बनाई, लेकिन मैंने इतिहास, मैं एक इतिहासकार हूँ और जब किसी सब्जेक्ट पे मैं लिखता हूँ तो ज़रूरी नहीं कि उसमें साल डेढ़ साल की बात करूँ मैं, क्योंकि एक लाइफ टाइम की स्टडी होती है डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पे, जैसे गोडसे के ऊपर भी मैंने की, लेकिन उसके ऊपर करीब डेढ़ साल लगाकर मैंने एक पुस्तक लिखी gandhi godse, जिसको कोई छापने को तैयार नहीं था। तो अब जब वीर सावरकर की किताब छप गई, अब जब ये फिल्म आ रही है, तो मुझे थोड़ी सी उम्मीद जगी कि शायद ये एक्सेप्ट कर लेंगे मेरी किताब को। लेकिन इवन बीजेपी के प्रकाश प्रकाशकों ने, मेरे अपने प्रकाशक जो मेरी किताब छापते थे, उन्होंने भी इनकार कर दिया कि वो चाहते, वो कहते हैं जी हम अपना पब्लिकेशन को तोड़वाना नहीं चाहते। लेकिन जब ये फिल्म अनाउंस हुई तो हालांकि इससे पहले मैं अपने प्ले की तैयारी कर चुका था, तो मैंने जब अपने मेरा एक नाटक हो रहा है उनतीस तारीख को सेक्टर 91 नोएडा में के ऑडिटोरियम में, तो उसमें चूँकि ये कंट्रोवर्सी थी तो सबने कहा कि आप Gandhi Godse का नाम से नाटक मत कीजिए, कोई और नाम रखिए। तो मैंने उसका नाम फिर विभाजन और हत्या रखा। लेकिन जब ये फिल्म आई तो मुझे थोड़ा सा साहस ये बंधा कि अब शायद गोडसे तैयार है ऊपर आने के लिए, क्योंकि उसको दबा के रखा गया। किसी राज हर राज हर सरकार ने राजनीतिक व्यवस्था के कारण Gandhi Godse को ऊपर नहीं आने दिया। गांधी के बारे में तो सब जानते हैं, ज़्यादातर जानते हैं उनकी ऑटोबायोग्राफी से भी, उनके कारनामों से भी, और वो एक महान महात्मा भी थे। लेकिन गोडसे के बारे में कोई नहीं सुनना चाहता। आप लोगों की जैसे चैनल है, ऐसे कई चैनल्स पे मुझे बुलाते हैं, तो जब भी कोई बात चलती गोडसे पे तो ये पूछते हैं आप बताइए गोडसे हत्यारा था कि नहीं? सर हत्यारा था, पर सुन तो लीजिए कि उसने हत्या, नहीं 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 बस वो हत्यारा था। अरे आप हिटलर को मौका देते हैं, मुसोलिनी को मौका देते हैं, आप तैमूर को, आप औरंगज़ेब की कब्र पर जाते हैं, आप हर एक की सोच को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। अगर उसने, तैमूर ने ये मारा था या हिटलर ने इतने सारे ज्यूज़ मारे थे, तो उसके पीछे उसकी विचारधारा क्या थी। एक अपने ही देश के गो, गोडसे को आपने आज तक नहीं कोई चांस दिया, कोई स्टेज नहीं दी, कोई उसको अपना पक्ष पेश करने के लिए कोई कोई मंच नहीं दिया आपने। अरे सुन तो लो।
आप गोडसे को हत्यारा मानते हैं या नहीं?
गोडसे हत्यारा था विदाउट डाउट, पर ये तो सोच पूछो कि उसने हत्या क्यों की। मैं आपको समझाता हूँ। गोडसे ने जस्टिस कपूर की अदालत में मैंने गांधी की हत्या क्यों थी, इस अपने पक्ष में 150 दलीलें दी थी, 150। लेकिन उन दलीलों को, उसके उन विचारों को, उसने उसके ऊपर जो किताब लिखी थी उन्नीस सौ उनहत्तर तक पब्लिक डोमेन में नहीं आने दिया। उन्नीस सौ उनहत्तर तक क्यों? तब तक 21 साल बीत चुके थे। उनकी जो सोच थी और वो सोच ठीक निकली उनकी, मतलब उन सरकारों की जिन्होंने गोडसे का जिक्र पब्लिक में नहीं होने दिया, कि 21 साल तक उन्होंने गोडसे का को अंडर द कार्पेट रखा। तो ये लगा कि 21 साल बाद एक अगली पीढ़ी आ जाएगी। अब आज की पीढ़ी, वही बात हुई, अगली पीढ़ी को क्या मतलब है कौन गोडसे था कौन नहीं, उसका जिक्र ही नहीं होने दिया। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में ये लोग सारे 20 साल की जेल काट कर गोडसे और नारायण आप्टे, इनको फांसी हो गई थी, और बाकी के जो थे उनके साथी परचुरे, दत्तात्रेय, मदन लाल, खड़गे, ये जो गोपाल गोडसे, ये जब रिहा होके 20 साल के बाद आए, पहला अटेम्प्ट जो 20 जनवरी को किया वो फेल हो गया क्योंकि इनके पास पिस्टल नहीं थी। दूसरे में क्या हुआ वो सब मैंने अपने प्ले में दिखाया। मेरा मेरा कहना यह है कि बड़गे को कोई मंच नहीं मिला, बड़गे को जानने ही नहीं दिया गया पब्लिक को। जैसे ये लोग वीर सावरकर को नहीं जानने देते थे। अब ये तो शुक्र करें आप प्रेजेंट सत्ता का, आज की सरकार का,
कौन लोग हैं सर, कौन लोग जो वीर सावरकर को नहीं जानने देते थे, कौन लोग गोडसे को नहीं जानने देते थे?
लेफ्टिस्ट्स, कांग्रेस और कई पार्टियां, आप भी जानते हैं।
क्या वजह है सर, क्या वजह है?
अब क्या होता है ना कि हर एक देश को एक पेग चाहिए होता है to hang on their nationality. जैसे पाकिस्तान में जिन्ना जैसे मतलब नकारे आदमी को वो सब जानते हैं कि जिन्ना जो था वो कोई भी मुसलमानों वाली बात नहीं थी, उसके उसके भी दादा हिंदू थे और उस उसने ना कभी वो कभी भी नमाज नहीं पढ़ी, उसने कभी वो मस्जिद नहीं गया, उसने वो वाले कुर्ते पजामा नहीं पहने जो नॉर्मली मुस्लिम लोग पहनते हैं, सुअर का मांस खाता था, कुछ ऐसे उससे ज़्यादा गैर मुस्लिम कोई गैर मुस्लिम भी नहीं हो सकता था, लेकिन कायदे आज़म बना दिया उसको। Why? Because we need a peg to hang on our nationality, our emotions. ऐसे गांधी जी थे, उनको भी राष्ट्रपिता बनाया गया डिस्पाइट कंट्रोवर्सीज जो उन्होंने अपनी आत्मकथा में भी कही थी और जो बाद में उजागर भी हुई, जो मैंने अपने इस नाटक में दिखाई भी, कि उन सब विसंगतियों के बावजूद गांधी जी को तो हम लोग मानते हैं, पूछते हैं, उनको उनके बारे में डिस्कशन होती है, लेकिन गोडसे को कोई नहीं समझता, ना समझने की कोशिश करता, जो गांधी जी के आदर्शों पर आंख मूंद कर चलता था, जो गांधी जी को पिता तुल्य मानता था।
कौन कौन गांधी जी को? गोडसे?
गोडसे गोडसे उनके कहने पर सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान 1922 में जेल भी गया था। 1937 तक वो आंख मूंद कर गांधी जी का भक्त था, अंधभक्त था। अब आप पूछेंगे 1937 में वो अलग क्यों हो गया? उसने ये देखा कि गांधी जी की अहिंसा के कारण जितने लोग मरते हैं उतने तो वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू में लोग, सेना के लोग भी नहीं मरे। प्रॉब्लम ये थी कि कोई गांधी जी से बड़ा नहीं था जिनके अगेंस्ट वो जाके अपील करते। कोई अदालत थी जो गांधी जी से बड़ी थी? गांधी जी देश से भी बड़े थे, उनका वचन कानून था। तो किसके पास वो अपनी भगत सिंह अपनी अपील लेके जाता या गोडसे अपनी अपील लेके जाता, तो उसको भी मरना पड़ा, अपनी जान देनी पड़ी, वो भी शहीद। और गोडसे भी उसी रास्ते पे। गोडसे ने आज तक किसी का भी, किसी मुसलमान, किसी हिंदू, किसी का भी कत्ल नहीं किया था। अरे वो आदमी खून बहता हुआ नहीं देख सकता था। तो इनकी जो इनकी सोच राष्ट्रवादी थी, इनकी सोच अहिंसावादी ये नहीं थी कि आप मारो और हम मर जाएं, ये थी कि हमारे यहाँ पर तुम घुस के बैठे हो, हमें हमें ही मार रहे हो तो हम तुम्हें क्यों नहीं मारेंगे।
तो क्या गांधी जी राष्ट्रवादी नहीं थे?
राष्ट्रवादी क्यों नहीं थे? पर राष्ट्र, फिर मैं वही कह रहा हूँ, हर एक सोच की एक समय सीमा होती है। जो एक्सपेरिमेंट्स वो साउथ अफ्रीका में स, की, उनकी सफलता देखा थे, वो यहाँ पर लागू नहीं हो पा रहे थे और वो उन्हें यहाँ लागू करना चाह रहे थे। उसने तीन जून तक सब टोटल जो जिन्ना, नेहरू, गांधी जी और जो इनके सरदारों के जो प्रतिनिधि थे, उन पांच प्रतिनिधियों से उसने कई मीटिंग्स की और फाइनली उसने ये समझा कि तीन जून को उसने कांग्रेस को मना लिया कि विभाजन कर लें। अब विभाजन कांग्रेस के नेता तो मान गए, पर और घोषणा भी हो गई ऑल इंडिया रेडियो से, जिन्ना ने, नेहरू ने, और गांधी जी चुप रहे। गांधी जी नहीं थे, वो कहाँ थे विभाजन के समय, वो क्यों नहीं रोक पाए? क्योंकि माउंटबेटन जैसा चालाक धूर्त आदमी वो उसके जाल में फंस गए। माउंटबेटन के बारे में कहा जा सक कहा जाता था कि वो एक बाज की, एक चील के जबड़े में फंसे हुए पक्षी को अपनी बातों में उलझाकर फ्री करवा सकता था। उसने गांधी जी का ब्रेन वॉश किया कि वो जो पहली कील ये थी कि आपने विभाजन के समय मौन स्वीकृति दी, आपने ये नहीं कहा कि मत करो। जब चार जून, जब तीन जून को हो गई ऑल इंडिया रेडियो से घोषणा, चार जून को उन्होंने बुलाया, माउंटबेटन उनको बुलाया, क्योंकि माउंटबेटन को ये सूचना मिली कि आज शाम अपनी प्रार्थना सभा में जो वह बिरला मंदिर, बिरला भवन में करते थे, उसमें वो विभाजन की घोषणा के विरुद्ध एजिटेशन का आह्वान कर रहे हैं। इस बात को लेकर तो वो बहुत चौंक गया, वो डर गया। माउंटबेटन जानता था कि कांग्रेस एक तरफ, दुनिया एक तरफ, गांधी एक तरफ है। अगर वो अड़ गए कि विभाजन नहीं होगा तो विभाजन किस कोई माई का लाल नहीं कर सकता था, क्योंकि जनता उनके साथ थी, पूरा देश खड़ा होता।
विभा, वि, तो विभाजन का जिम्मेदार किसे मानते हैं?
फिर उस मैं विभाजन का जिम्मेदार गांधी जी को मानता हूँ।
क्यों?
अगर वो उस समय अड़ जाते, क्या हुआ था, मैं आपको ये बात मैं आपको ऑथेंटिक बता रहा हूँ, मैं कोई कहानी नहीं सुना रहा हूँ।
चार जून को माउंटबेटन को सूचना मिली कि गांधी जी आज अपने उसमें, जैसे मैंने आपको बताया, विभाजन के अगेंस्ट आवाज़ उठाने के लिए, लोगों का आह्वान करने के लिए अपना वो आवाज़ उठाने जा रहे हैं। तो उसने गांधी जी को बुलाया। गांधी जी को करीब पाँच बजे उनके उसमें गए वो, और छः बजे शायद उनकी वो, तो उनके पास एक ही घंटा था। तो वो गांधी जी मतलब बेचारे बड़े हताश थे, उनका दिल टूट चुका था क्योंकि विभाजन की घोषणा हो चुकी थी जो वो नहीं चाहते थे। तो वो बार बार कह रहे थे सब कुछ खत्म हो गया, सब कुछ खत्म, ये एक्चुअल कह रहे थे वो, जो हिस्ट्री में दर्ज है। लेकिन इन सब के बावजूद अगर वो प्रार्थना सभा में देश को आह्वान करते कि उठो कोई नहीं होगा विभाजन, किसी माई के लाल में हिम्मत नहीं थी। वहाँ उस समय वो अपनी अंतरात्मा की पुकार जो उनको हर क्राइसिस में काम आती थी, उस दिन वो अपनी अंतरात्मा की पुकार नहीं सुन पाए।
तो गांधी जी सर विभाजन क्यों चाहते थे?
गांधी जी नहीं चाहते थे, मौन स्वीकृति दी थी।
हाँ,
मतलब ये नहीं कहा था कि नहीं नहीं विभाजन होने दो, ये नहीं कहा कि विभाजन नहीं होने दो। आप समझ रहे हैं बात को?
हाँ,
मैं आपसे ये नहीं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि विभाजन होने दो, मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये कह सकता हूँ विभाजन नहीं होने दो। उन्होंने नहीं कहा। मतलब गांधी जी टोटली प्रो मुस्लिम थे, टोटली इतने प्रो मुस्लिम थे कि उन्होंने यहाँ, ये उनकी स्टेटमेंट है कि दिल्ली में एक भी मुसलमान नहीं मरना चाहिए, भले ही हिंदू मरते रहे। ये उन्होंने कहा। मंदिरों मस्जिदों में जो हिंदू विस्थापित हिंदू पाकिस्तान से आए हुए बस गए थे, उनको सर्दियों की कड़ी रात में गोडसे ने अपनी आंखों के सामने निकलते देखा, निकालते देखा पुलिस। महात्मा गांधी ये नहीं समझ पाए, ये डिसाइड ही नहीं कर पाए कि वो संत बनना चाहते हैं या राजनीतिज्ञ। आप
क्या आप गांधी जी को महात्मा या राष्ट्रपिता मानते हैं जिस तरीके से?
हाँ, मैं तो मैं तो मुझे तो गांधी जी को तो खुद भी नहीं पता था कि वो महात्मा हैं या पॉलिटिशियन। मैं बता तो रहा हूँ, हम क्या बोले उनको। उनके कुछ कर्तव्य ऐसे हैं, कितनी बार वो देश को सांप्रदायिक दंगों से बचा के लाए थे। बंगाल में वो माउंटबेटन कहता था, he is my one man army. एक तरफ संतत्व, एक तरफ धूर्त राजनीतिज्ञ। मैं क्या मानूं उनको, बताएं आप मुझे। कोई भी बड़ी कंफ्यूजिंग पर्सनालिटी थे, बात करते उलझा देते थे एक मिनट में वो बात को एनीमा के, मतलब अच्छी खासी चलती बात को, राजनीति की बात को एनीमा के फ़ायदों की तरफ मोड़ दे, मोड़ सकते थे। उनकी उलझी हुई जो व्यक्तित्व था उसने सबको उलझा के रखा हुआ है, लेकिन कोई खुल के डिस्कस नहीं करना चाहता। मेरे लिए भी वो पिता तुल्य हैं, मैं उनको, लेकिन उनकी कुछ गलतियां तो ऐसी थी ना जिन्हें जो जो समझ ही नहीं आती थी। उनको ना गोरी चमड़ी का कॉम्प्लेक्स भी था, ये मैं आपको बताऊंगा, अगर आप चाहेंगे तो मैं इस पर विस्तार से बोल सकता हूँ, but to cut the long story short, उनके दिमाग में उनको कभी किसी गोरी चमड़ी वाले ने नहीं भाव दिया था। माउंटबेटन ने पहली बार दिया था उनको, वो इसलिए कि वो अपने देश की भलाई चाहता था।
लेकिन एक टैग तो लग गया ना कि गांधी का हत्यारा गोडसे है।
तो उससे क्या मतलब, टैग तो गांधी जी पे भी लग गया कि तुमने विभाजन होने दिया, पर उसकी कोई बात नहीं करता।
एक जो फिल्म आ रही है सर, Gandhi Godse युद्ध करके, उस पर कांग्रेस पार्टी आपत्ति जता रही है। लोग कह रहे हैं कि गांधी जी के छवि को धूमिल किया जा रहा है। यहाँ तक कि गांधी जी के परपोते तुषार गांधी ने भी कहा है कि इस फिल्म में गोडसे को हीरो बताया जा रहा है और गांधी जी को जीरो बताया जा रहा है। तो इस फिल्म पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है? क्या आप भी Gandhi Godse फिल्म जो आने वाली है छब्बीस तारीख को, उसका समर्थन करते हैं?
गा, गो, Gandhi Godse फिल्म में आ, आ, आपने क्या पूछा कि क्या मा, क्या मान के चल रहे हैं?
नहीं, कांग्रेस पार्टी आरोप लगा रही है।
कांग्रेस पार्टी की जहाँ तक बात की जाए, वो तो मानेगी, उन्हीं की वजह से तो इसी पहले तो इन लोगों ने, कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ अन्याय किया, जिन्ना के साथ अन्याय किया, फिर उसके बाद जब वो विरोधी हो गया आपका तो आप उसको डिफेंड करने लगे। कांग्रेस और इनकी तो पॉलिसी यही रही है ना, जो जो गांधी जी की थी कि प्रो मुस्लिम रहेंगे, तो उनको तो आज तक यही तो होता रहा है। जब भी कोई डिबेट होती है तो वो ये पूछते हैं कि जी गोडसे हत्यारा था कि नहीं, उसने गांधी जी की हत्या की थी कि नहीं की थी भैया, पर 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 पे आने ही नहीं देते। देखा वो हत्यारा था, अरे आप इसकी सुन तो लो, आपने नहीं की, आप लोगों की कितनी हत्याएं हैं, मतलब आप लोगों ने अपने हाथ से ना की हो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, क्या आपकी पॉलिसीज ने हत्याएं नहीं हो की? तो सुनो तो सही उनकी बात, ये मैं कह रहा हूँ। और यही शायद राजकुमार संतोषी कहना चाहते थे। मैं भोपाल गया था उनसे मिलने दो साल पहले जब ये फिल्म बन रही थी, तो हमारी काफ़ी देर तक तीन चार दिन वहाँ रहा, मीटिंग चली, पर समाव मैं उनसे जुड़ नहीं पाया। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इस फिल्म में, मैंने फिल्म तो देखी नहीं है, लेकिन इस फिल्म में जो कुछ भी कहा,
जो ट्रेलर जो ट्रेलर आया उस बेसिस पर बात करें सर,
वो आधा अधूरे की बात होती है ना। फिर ट्रेलर में तो वही दिखाते हैं जो बेस्ट बाइट है, तो उस पर बात नहीं, पूरी समग्रता में देखें आप। मैं ये नहीं जानता उसमें उन्होंने क्या कहा है राजकुमार संतोषी ने, क्या पोर्ट्रे किया गांधी को, पर मैंने अपने प्ले में सच और सच के अलावा कुछ पोर्ट्रे नहीं किया। उन्होंने
तो एक, एक तरफ सर जहां तुषार गांधी जो हैं पड़पोते हैं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के, वो भी कह रहे हैं कि Gandhi Godse फिल्म में गांधी जी के छवि को धूमिल किया गया है, गोडसे को हीरो बताया गया है। और सर आप बहुत सारे ऐसे फिल्म भी देखे होंगे जिसमें गांधी जी को तो बताया गया है लेकिन गोडसे को नहीं बताया गया है। तो क्या आप चाहते हैं कि दो विचारधारा के लोगों को बातों को आगे आना चाहिए?
आना क्यों नहीं चाहिए, दोनों की सोच आगे आनी चाहिए ना। अभी तक आपने सिर्फ गांधी जी की बात सुनी है, अरे गोडसे की सुन तो लो भैया। ये किया
लेकिन जब सर पूरी फिल्म आ जाएगी Gandhi Godse, तो आपको नहीं लगता कि देश में एक तरीके से माहौल खराब भी हो सकता है?
क्यों होगा माहौल खराब? हम एक आदमी को, तुम औरंगजेब को तो जस्टिफाई कर रहे हो, तब तो कोई माहौल खराब नहीं होता। अगर गोडसे को जस्टिफाई कर दोगे तो माहौल खराब हो जाएगा। ये क्या बात हुई, ये क्या लॉजिक हुआ?
आप उसकी सुनिए तो सही, आप डिसीजन लीजिए, माहौल क्यों खराब करते हैं? आइए सामने बैठ के बात कीजिए ना। आपको पता तो है नहीं गोडसे के बारे में कुछ, आप बिना बात के उसके ऊपर ठप्पा लगा दिया, जानते हैं नहीं कुछ, इसीलिए सब लोग ना डिफेंस पे आ जाते हैं कि हम जैसी बात चलती है आरएसएस की या गोडसे की। देखिए मैं आरएसएस का मेंबर नहीं हूँ, मैं किसी राजनीतिक पार्टी से बिलोंग नहीं करता, पर डिफेंस में क्यों आते हैं? इतनी अच्छी तो संस्था है। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, ये उनकी पहली प्रेयर है आरएसएस की कि मेरी मातृभूमि मैं तुझे नमस्कार करता हूँ जो वा, वात्सल्यमयी है। क्या प्रॉब्लम है इसमें? कोई अशांति का संदेश है? और क्या प्रॉब्लम है गोडसे में सिवाय इसके उसने बहुत गलत किया, लेकिन मैं कह रहा हूँ उसको सुन तो लो, उसने क्यों किया।
एक तरफ आप देख रहे होंगे कि बॉयकॉट bollywood का ट्रेंड चल रहा है। पठान फिल्म 25 को आएगी और Gandhi Godse युद्ध 26 को आएगी, और 25 को जो फिल्म आ रही है पठान, उसका बहिष्कार हो रहा है। बोल रहे हैं कि इस फिल्म में अश्लीलता है, इस फिल्म में भगवा को अपमानित किया गया है और बहुत सारे कि bollywood लगे, लगातार हिंदू देवी देवताओं को अपमानित करता है। आपकी क्या टिप्पणी है और बॉयकॉट ट्रेंड पर आपकी क्या राय है?
बिल्कुल सही सोचते हैं लोग। ये लोग जो मुझे समझ नहीं आते हैं, खाते इस देश के हैं, गाते उधर का है।
कौन खाता है इस जैसे, कौन गाता है सर?
Shah Rukh Khan.
कैसे? किंग खान है, देश का अभिनेता है सर।
किसने बनाया उनको? हम ही ने बनाया ना। और फिर वो जब बात करते हैं तो अंडरटोन आप समझते नहीं हैं। जब वो मिलते हैं जा जा के दाऊद और इन सब के गुर्गों से, तो आप समझते नहीं हैं। मैं उनके बारे में कुछ कहना नहीं चाहता। यूथ आइकॉन है, उन्होंने अपनी फिल्म बनाई है, लोग जाएं देखें, ना जाएं नहीं देखें। मुझे तो नहीं देखनी पठान, मुझे म, क्योंकि वो भगवा, जिस तरीके से भगवा का अपमान हुआ है, जिस तरीके से ये लोग जानबूझ, आप सोचिए सैफ अली खान अपने बच्चे का नाम तैमूर रखता है। व्हाट नॉनसेंस, हाउ रबिश, मतलब पागल है क्या वो? उससे बड़ा कोई हत्यारा नहीं था तैमूर से। क्या जब वो बड़ा होगा, जब उसको पता चलेगा मेरे नाम का मतलब ये है, उसके पीयर, उसके बच्चे, उसके सहपाठी, उसके दोस्त उसको जब तैमूर तैमूर कह के चिढ़ाएंगे, ये क्या हो गया इनकी अकल को? अरे कोई अच्छा नाम ढूंढो, कितने अच्छे नाम हैं, मुस्लिम नाम बड़े अच्छे हैं, उर्दू के नाम हैं, हिंदी के नाम हैं, आप नहीं रख सकते, रशियन रख लीजिए, अमेरिकन रख लीजिए, ये तैमूर ऑफ ऑल, तो ये क्या चिढ़ाने वाली बात नहीं है। पठान और ये इट्स डिस्गस्टिंग. कम से कम सलमान खान बजरंगी तो रखता है।